आरजेडी ने विधान परिषद के लिए तीन उम्मीदवार की घोषणा की है, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा Munni Devi की हो रही है। इस वक्त वो हमारे साथ है। मुन्नी जी, ये बताइए, कब आपको पता चला कि आप एमएलसी बन रही हैं और यहाँ से फ़ोन आपको लालू आवास से कैसे गया था?
डायरेक्ट गए थे, माने कि हमारा बच्चा का है, का हज़ार रुपया वाला मोबाइल, और वह मोबाइल से हम कहीं संगठन में जाते हैं, वहाँ पहुँचती हूँ तो उसको मोबाइल से बउआ पर करते हैं, मैं यहाँ पहुँच गए।
आपके पास मोबाइल नहीं है?
नहीं है, पैदल भी मैं चलती हूँ, पंचायत में गाड़ी नहीं मिलता है, जैसे दियर है, राघोपुर है, वैशाली जिला है, सगरो गाड़ी उतना नहीं मिलता, खेते खेते जाने जाती हूँ मैं। आज भी मैं पटना में बोलती हूँ, आप लोग देखते हैं होंगे, सी सी कैमरा डेगे डेगे लगा हुआ है, देखते होंगे लोग दूरदर्शन पर।
हम्म हम्म।
मैं पैदल जाने चलने के बड़ा बहुत खुशी मिलता है।
तो मन में ख्याल क्या आया जब आपको पता चला कि बुलाया गया है, तो आपके मन में ख्याल क्या आया?
हाँ। मेरा मन में ख्याल आया कि आज बार सावित्री का पूजा है, तो भैया तेजस्वी जी का नया नया शादी हुआ तो भाभी जी बार सावित्री पूजा किए होंगे तो कुछ गिफ्ट देंगे। माने हम भीतर से नर्वस भी हो रहे थे, खुशी भी हो रहे, कुछ मिलेगा, अच्छा कुछ कहेंगे माता जी।
मतलब डर भी लग रहा था?
हाँ, तो आए तब बैठे हुए थे गेट पर, माने कि फिर अंदर मैंने वो लोग भी उतार के चला गया गाड़ी पर से, तब फिर तेज प्रताप भी आए तो अंदर ले गए, बुला के ले गए, तो लालू बाबू जी खुशखबरी दे।
तो मतलब बड़ा गिफ्ट मिल गया, जीवन का सबसे बड़ा गिफ्ट।
हाँ हाँ, बहुत बड़ा गिफ्ट मिला।
क्या मतलब अंदर जाने के बाद लालू जी आपको कुछ बोले फिर या राबड़ी जी बोली?
सब बोले, सब एकदम, सब एक बार बोल दिए कि हम लोग का खुशी है कि तुमरे भेज रहे हैं, तुम लड़ेगी वहाँ, लोगों के लिए संघर्ष बहुत की है, बाल बच्चा के छोड़ छोड़ के मेहनत मजदूरी करके। राबड़ी माता खुद कहें कि लड़ेगी, लड़ने वाली है।
आप करती क्या थी? आप आपका
आयरन करते थे, कपड़ा धोते थे, खुसरू खुसरूपुर प्लेटफार्म के नीचे।
कहाँ पर आयरन करती थी?
आ, माने दो दिन तीन दिन कपड़ा भी काम कर लेते थे, कुछ पैसा हो जाता था। संगठन के काम भी करने का काम करते थे। तीस दिन समझिए ना कि माने बीस दिन हम संगठन के काम करते थे।
संगठन या पार्टी से आप कब से जुड़ी हुई थी?
पार्टी से जुड़े, देखिए अब तो कितना लोग है कि मंत्री के पचकर्मा करके अपने शकल पर चार चांद लगवाने का काम करते हैं, लेकिन मैं ऐसे कि तीस दिन उनतीस दिन मैं क्षेत्र में बोलती थी, एक दिन मैं यहाँ आने का काम करती थी सुप्रीमो से। महीना में एक दिन जरूर राबड़ी माता से मिलते थे सुप्रीमो से।
लालू जी को गरीबों का मसीहा कहा जाता था, आप भी नारेबाजी करती थी।
हाँ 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 जी।
हमने देखा था जिस दिन सीबीआई की टीम आई थी, आप पूरा गेट पीट रहे थे उस समय, जिस समय ये खबर आई थी अंदर से कि राबड़ी जी के साथ जो अधिकारी हैं सीबीआई के गलत व्यवहार कर रहे हैं, तो आप काफ़ी उग्र हो गई थी, पूरा गेट पीट रही थी।
हाँ, क्या हमके ना कुछ मिला तो क्या बदसलूकी किया जाएगा माता श्री राबड़ी माता के साथ। तो हम लोग भी बाहर से आवाज़ उठाए कि लोकतंत्र का मालिक जनता भी है। दो हज़ार सत्रह में भी कुछ नहीं मिला था, गोबर दूध मिला था, तो दिखाने का काम कीजिए, लेकिन बदसलूकी करने का काम ना कीजिए, हम लोग छोड़ेंगे नहीं।
क्यों? कि सीबीआई तो हैं, पढ़ाई हुए तोता उनके इशारा पर। क्या हमारे लालू प्रसाद जी हैं? आज उनको दल में सब दूध, जो कमल छाप साबुन से नहाया जो दूध का धोबल हो गया और साबुन से नहाया जो नहीं है।
हमने कई बार देखा है आरजेडी का जो भी आंदोलन हुआ है, आप काफ़ी आगे रहती थी, आपके हाथों में आरजेडी का झंडा होता था और काफ़ी बुलंद आवाज़ से अपनी बातों को आप रखती थी। सदन के अंदर कैसे रखेंगी,
और इसी बुलंद से मैं रखूँगी।
किन किन बातों को रखेंगी?
मैं जनता बेरोजगारी के लिए जो हमारे नीतीश जी कहते थे तीन महीना के अंदर कल कारखाना खोल लेंगे, उसके लिए रखेंगे। कि आज Bihar में कहते थे कि हमारे स्टेट से दूसरा स्टेट में काम करने जाएंगे, दूसरा स्टेट के लोग हमारे यहाँ काम आज कौन सा ऐसा उद्योग खोल दिए हैं, कौन सा ऐसा कल कारखाना खोल दिए जो हमारा जूट मिलता है वहाँ, क्या कहता है समस्तीपुर जिला ने, जहाँ हमारे जननायक कर्पूरी ठाकुर जी का समस्तीपुर जिला पिताजी ग्राम नामक ने उनका मकान था, आज वहाँ का लोग का क्या स्थिति है। नीतीश जी आज हमारे नहीं देखने का काम कर रहे हैं।
मतलब नीतीश सरकार के आ, आ, पोल खोलेंगी जो पंद्रह सालों में नहीं हुआ उस कामों को लेकर।
खोलेंगे हम ना, केंद्र सरकार के भी खोलेंगे। बेरोजगारी के कहे थे दूर करेंगे, लेकिन महंगाई इतना दिए, सिलेंडर का क्या दाम था अठारह महीना पहले, आज क्या है? हैं लालू प्रसाद जी लोगों की आवाज़ उठाने वाले हैं, इसीलिए सीबीआई के जरिए फर्जी मुकदमा फंसाया गया, जेल के अंदर भेजाया गया। फिर भी लालू प्रसाद जी चुप नहीं रहे, जेल से भी आवाज़ उठाने का काम।
एक सुना दीजिए कि कौन सा गाना था, कौन सा गीत था जो राबड़ी देवी काफ़ी राबड़ी देवी को काफ़ी अच्छा लगता था। थोड़ा सा बस मुखड़ा हमने देखा है कई बार आपको।
पतंग उड़ती आकाश में धागे के वास्ते, अजंता भूखे मर रहे हैं तो भाजपा की वास्ते।
Munni Devi के जो पुत्र हैं वो भी हमारे साथ हैं। एक मिनट, एक मिनट आप आइए। आप सबसे छोटे बेटे हैं Munni Devi के। ये बताइए, जब आपको पता चला कि आपकी माँ अब माननीय बनने जा रही है, कैसा फील हुआ?
बहुत खुशी मिला, बहुत रोए भी थे सब मिल के ये भाई भी था साथ में, दोनों रो गए था। अचानक बहुत बीस साल पच्चीस साल संघर्ष ही मम्मी कर रही है जब से पार्टी मतलब कि जो भी हो कि मिडिल क्लास से नीचा हम सब फैमिली में आते हैं तो फिर संघर्ष तो रहेगा ही।
परिवार ने काफ़ी संघर्ष किया है। कैसे चलता था परिवार, कैसे चलता था?
और मम्मी वो आयरन अथी प्रेस का काम करती थी, उससे थोड़ा आ जाता था। पापा भी थोड़ा अथी करते हैं, वही उससे भी आ जाता था।
आप करते क्या हैं?
अभी एजुकेशन वही पढ़ाई कर रहे हैं, स्टूडेंट हैं।
आपको भी अब लगता है कि भविष्य में आपको भी राजनीति में आनी चाहिए?
अभी तो फ़िलहाल पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई ही सोचेंगे राजनीतिक।
लालू यादव को सामाजिक न्याय का पुरोधा कहा जाता है। आज लालू प्रसाद यादव ने खुद इस बात को साबित कर दिया, क्योंकि दलित महिला को भेजना राजनीति में, वो भी विधान परिषद के सदस्य के रूप में कोई आसान काम नहीं है। और लालू प्रसाद यादव ने मुन्नी रजक को विधान परिषद के लिए भेजकर सबको चौकन्ना कर दिया है, या यूं कहें कि सबको चौंका दिया है। कैमरामैन इसी के साथ सौरभ कुमार, पटना, News24।